दोस्तों नमस्कार। जैसा कि हमने कहा था कि UPPCS प्रारंभिक परीक्षा 2019 को टारगेट करते हुए 20 अक्टूबर को हम एक अपना सीरीज शुरू कर रहे हैं 10 प्रश्नों की श्रृंखला। हालांकि अगर जरूरत पड़ी तो इसको प्रश्नों की संख्या बढ़ाएंगे धीरे धीरे, लेकिन अभी 10 प्रश्न करके हम चलेंगे और इस विश्वास के साथ यह हमारा सीरीज आरंभ हो रहा है आज से कि यहीं से आपको पूरी मदद मिल जाएगी। अर्थात यदि आप कोई वीडियो छोड़ते नहीं हैं, डेली अपना 10 मिनट निकाल करके अगर यह वीडियो आप देख लेते हैं तो निश्चित रूप से यह मैं कह सकता हूं कि आप बहुत अच्छा करोगे परीक्षा हॉल में। फिलहाल ज़्यादा न बोलते हुए शुरू करते हैं। आपको धीरे धीरे स्वयं समझ में आ जाएगा कि ये टेस्ट आपके लिए कितना लाभदायक साबित होगा। पहला प्रश्न है, अभी हम हिस्ट्री को थोड़ा ज़्यादा जोर देंगे क्योंकि UPPCS प्रारंभिक परीक्षा में जो वेटेज होता है हिस्ट्री का वो बहुत ज़्यादा होता है। ठीक, तो यहीं से प्रारंभ करेंगे। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में पुत्री को ही समस्त दुखों का कारण माना गया है? निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में पुत्री को ही समस्त दुखों का कारण माना गया है? तो इसका उत्तर होगा सी, ऐतरेय। ऐतरेय क्या है दोस्तों? ब्राह्मण है। ऐतरेय क्या है? यह एक ब्राह्मण ग्रंथ है। किसका? ऋग्वेद का। तो ऋग्वैदिक काल की अपेक्षा उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा में गिरावट आ गई। वैदिक कालीन स्त्री संबंधी कुछ उदाहरण देखा जाए तो आपको देखने को मिलेगा, पुत्री समस्त दुखों का कारण है, स्त्रियों को पासा और सुरा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में गिनाया गया। याज्ञवल्क्य ने गार्गी से कहा कि अधिक बहस न करो अन्यथा तुम्हारा सिर तोड़ दिया जाएगा। इसके अलावा स्त्री को अर्धांगिनी कहा गया। ये सब जो है बाद के जो साहित्य लिखे गए वैदिक काल के बाद उत्तर वैदिक काल में, वहां पे ये सब बुराइयां पनपने लगी। तो पुत्री समस्त दुखों का कारण है, यह ऐतरेय ब्राह्मण में कहा गया। यदि पूछा जाए कि स्त्रियों को पासा और सुरा के साथ अर्थात शराब और जुए के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में गिनाया गया, तो कहां पे? मैत्रायणी संहिता में। मैत्रायणी संहिता में आप लोग नोट भी कर सकते हैं। याज्ञवल्क्य ने गार्गी से कहा कि अधिक बहस न करो अन्यथा तुम्हारा सिर तोड़ दिया जाएगा। यह किसमें कहा गया है दोस्तों? तो यह बृहदारण्यक उपनिषद में कहा गया है, बृहदारण्यक उपनिषद में। इसके अलावा स्त्री को अर्धांगिनी कहा कहा गया है, किसमें कहा गया है? तो शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को अर्धांगिनी कहा गया है। ठीक है ना। दूसरा है जीवित बोधिसत्व किसे कहा गया है? जीवित बोधिसत्व तो गौतम बुद्ध, दलाई लामा, अंशुमल तिस्स या फिर शी जिनपिंग को।
तो जीवित बोधिसत्व दोस्तों शी जिनपिंग जो कि मौजूदा समय में चीन के राष्ट्रपति हैं, उनको जीवित बोधिसत्व की संज्ञा प्रदान की गई। वहां के जो प्रेमी हैं उनके, वहां के जो फैंस हैं उनके द्वारा उनको बहुत पहले से कहा जा रहा था, लेकिन एक प्रकार से आधिकारिक स्लोगन हो गया है चीन का, उनको शी जिनपिंग को जीवित बोधिसत्व का वहां पर खिताब मिला हुआ है एक प्रकार से। अशोक का रुम्मिनदेई अभिलेख संबंधित है। अशोक का रुम्मिनदेई अभिलेख किससे संबंधित है? तो बुद्ध के जन्म से, शरीर त्याग से, ज्ञान प्राप्त से या फिर प्रथम उपदेश से। तो यह दोस्तों बुद्ध के जन्म से संबंधित है। जो अशोक का रुम्मिनदेई अभिलेख है यह बुद्ध के जन्म से संबंधित है। अगला है, निम्न में से किसे सर्वश्रेष्ठ स्तूप मान, देखिए हम ऑप्शन नहीं पढ़ रहे हैं ताकि आप लोग देख लीजिए, क्योंकि ऑप्शन पढ़ने से बहुत कंफ्यूजन हो जाती है, तो ऑप्शन मैं नहीं पढ़ता हूं। यदि आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो मैं सभी में निशान अवश्य लगा देता हूं, यदि आप में से कोई स्क्रीनशॉट लेना चाहता है, लेकिन वो एक लंबी प्रक्रिया हो जाएगी, आपके पास बहुत ज्यादा भर जाएगा पूरा स्क्रीनशॉट से, तो ये ना करिए, बल्कि आप वीडियो बार बार देख लीजिए या फिर नोट कर लीजिए, ज्यादा सही रहेगा, ठीक है ना। तो इसका ऐतरेय, ठीक है, जीवित बोधिसत्व किसे कहा जाता है, किसे कहा गया? शी जिनपिंग को, चीन के राष्ट्रपति है मौजूदा समय में। अशोक का रुम्मिनदेई अभिलेख किससे संबंधित है? तो बुद्ध के जन्म से संबंधित है। निम्न में से किसे सर्वश्रेष्ठ स्तूप मानते हैं? सभी स्तूप हैं, लेकिन सर्वश्रेष्ठ स्तूप माना गया है सांची के स्तूप को, ठीक है ना। सांची के स्तूप को सर्वश्रेष्ठ स्तूप की संज्ञा दी गई है, ठीक। तो इसका उत्तर सांची हो गया। पूछा गया, पूछा जा चुका है प्रश्न UPPCS में। किस मुगल रानी को अपने बादशाह पति के लिए मकबरा बनाने का श्रेय जाता है? किस मुगल रानी को? तो आपको पता है कि हुमायूं का जो मकबरा था दिल्ली में, तो उसको उनकी बेगम ने बनाया था, जिनका नाम हाजी बेगम या हमीदा बानू बेगम था। हाजी बेगम को ही हमीदा बानू बेगम भी कहा जाता है, अकबर की मां थी। तो इन्होंने ही हुमायूं का मकबरा दिल्ली में बनवाया। और उस मकबरे की खासियत एक और है कि वहां पर ही नौ लगभग जो शासक थे उनका मकबरा वहीं पर बनाया गया, वहीं पर उनको दफनाया गया है, तो इसलिए भी महत्वपूर्ण है। यह भी पूछ सकता है कि कौन सा ऐसा मकबरा है जहां जहां पर आसपास नौ शासकों को दफनाया गया है, तो वह हुमायूं का मकबरा है दिल्ली में, जिसको हाजी बेगम या हमीदा बानू बेगम ने बनवाया था। बौद्ध दर्शन के अनुसार कार्य व कारण के सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? तो बौद्ध दर्शन के अनुसार कार्य व कारण के सिद्धांत को प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। प्रतीत्य समुत्पाद, सी।
मृगदाव बुद्ध के किस कार्य के लिए चर्चित है? तो मृगदाव एक स्थान है जिसको आज के समय में हम सारनाथ के नाम से जानते हैं। वाराणसी के पास सारनाथ है, ठीक है। यहां पर क्या था, प्रथम उपदेश महात्मा बुद्ध ने दिया था ज्ञान प्राप्ति के बाद, प्रथम उपदेश मृगदा, मृगदाव में दिया था, जिसको अभी सारनाथ के नाम से जानते हैं, या सारनाथ में ही एक स्थान है जिसको मृगदाव के नाम से जाना जाता है। तो प्रथम उपदेश से यह संबंधित है। गुप्तकालीन मिश्रित जातियों में अम्बष्ठ किसे कहा गया? इस तरह के प्रश्न आजकल ज्यादा पूछे जा रहे हैं पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा में। तो गुप्तकालीन मिश्रित जातियों में, मिश्रित जातियां मतलब जो दो अलग-अलग जातियों से उत्पन्न हुई हों या संकर जातियां जिनको कहते हैं। तो गुप्तकालीन मिश्रित जातियों में अम्बष्ठ किसे कहा गया? तो अम्बष्ठ दोस्तों ब्राह्मण पिता और वैश्य माता से जो संतान उत्पन्न होती थी उसको अम्बष्ठ कहा जा। ब्राह्मण पिता और वैश्य माता तो अम्बष्ट कहलाए ऐसे लोग। ये सीधे सीधे अनुलोम और प्रतिलोम विवाहों से संबंधित है। तमाम मिश्रित जातियों का उदय अगर देखा जाए, स्मृति ग्रंथों को अध्ययन किया जाए तो उसमें अनुलोम और प्रतिलोम विवाहों का वर्णन मिलता है और उनके फलस्वरूप गुप्त काल में जो मिश्रित जातियों का उदय हुआ, तमाम मिश्रित जातियों का, उनका वर्णन दिया गया है। और यह वर्णन याज्ञवल्क्य स्मृति में बहुत ही स्पष्ट रूप से आपको मिल जाएगा, जिसमें अम्बष्ट ब्राह्मण पिता वैश्य माता रहती थी। इसके अलावा जो है मूर्ध भिषक्ति भी थी, जिसमें ब्राह्मण पिता होता था, क्षत्रिय माता होती थी। मूर्ध भिषक्ति ऐसे लोगों को कहा गया, जातियों को। इसके अलावा निषाद या पार्श्व किसे कहा गया, जिसके पिता ब्राह्मण होते थे लेकिन माता शूद्र होती थी। इसके अलावा माहिष्य भी एक जाति उत्पन्न हुई मिश्रित जाति, जिसमें क्षत्रिय पिता होता था और वैश्य माता होती थी। इसके अलावा उग्र एक जाति थी जिसको, जिसमें क्षत्रिय पिता होता था और माता शूद्र होती थी। इसके अलावा कर्ण एक जाति होती थी जिसमें वैश्य पिता होता था और माता शूद्र होती थी, उससे जो उत्पन्न होते थे उनको कर्ण कहा गया। तो ये अभी जितनी जातियों का हमने नाम लिया ये अनुलोम विवाह के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा प्रतिलोम विवाह भी प्रचलित था। प्रतिलोम विवाह में जो उच्च जाति का, उच्च जाति की स्त्री होती थी और निम्न जाति का पुरुष होता था, तो उसको प्रतिलोम विवाह कहा जाता था। ठीक विपरीत होता था अनुलोम विवाह का। तो इसमें जो जातियां थी उसमें सूत, सूत जो जाति थी उसमें क्षत्रिय पिता होता था और ब्राह्मण माता होती थी। इसके अलावा वैदेहक एक जाति होती थी जिसमें वैश्य पिता होता था, ब्राह्मण माता होती थी। पुक्कस एक जाति थी जिसमें वैश्य पिता होता था, क्षत्रिय माता होती थी। आयोगव शूद्र पिता होता था और वैश्य माता होती थी। इसके अलावा चांडाल जिसमें शूद्र पिता होता था और ब्राह्मण माता होती थी, इनको चांडाल कहा गया। तो ये जातियों, जातियों का वर्णन, मिश्रित जातियों का वर्णन दिया गया था। महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से, आप चाहे तो नोट कर सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस के एक अधिवेशन में एक गवर्नर जनरल ने भाग लिया था, निम्न में से कौन सा सत्य है? Lord Dufferin Mumbai 1885, Lord Dufferin Kolkata 1896, Lord Wellington Mumbai 1915, Lord Wellington Karachi 1931। Lord Dufferin के बारे में आप जानते हैं कि कांग्रेस के निर्माण में इसका योगदान रहा। डफरिन के दिमाग की उपज कहा जाता है कांग्रेस को। एक सेफ्टी वाल्व के सिद्धांत के आधार पर कांग्रेस का निर्माण एक ब्रिटिशियों की सोची समझी साजिश थी, ताकि जो राष्ट्रवाद, जो उग्र राष्ट्रवाद है उसको रोका जाए, जो अशांति है उसको कहीं ना कहीं विद्रोह बनने से, जो जैसा कि अठारह सौ सत्तावन में देखा गया था, विद्रोह बनने से रोका जा सके, इसके लिए कांग्रेस का निर्माण एक प्रकार से हुआ था। तो लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज भी कहा जाता है कांग्रेस को। लेकिन इसका उत्तर जो होगा दोस्तों लॉर्ड वेलिंगटन होगा, सी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, लॉर्ड वेलिंगटन मुंबई में 1915 में एकमात्र ऐसे यह गवर्नर जनरल थे जिन्होंने मुंबई में 1915 में जो अधिवेशन हुआ था उसमें भाग लिया था। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि उस समय वह गवर्नर नहीं, उस समय गवर्नर जनरल ये नहीं थे। जिस समय इन्होंने भाग लिया था उस समय वो गवर्नर जनरल नहीं थे, एज अ गवर्नर जनरल भाग नहीं लिया था इन्होंने, ठीक है। निम्न में से कौन क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे? क्रिप्स मिशन जो 1942 में आया उसमें कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार कौन थे कांग्रेस की तरफ से? महत्वपूर्ण प्रश्न है यह भी। तो बी इसका उत्तर है जवाहरलाल नेहरू और मौलाना अबुल कलाम आजाद, ये दोनों कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे। तो इसका उत्तर है बी। तेरह दस प्रश्न आज के। आप लोग डेली इसी तरह जुड़े रहिए, आपको बहुत महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण जानकारियां हम इस सीरीज के माध्यम से देंगे, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। हाँ, अपना राय अवश्य दीजिएगा हमको, अपना जो है जो सुझाव हो, आपका स्वागत है आपके सुझावों का, उस अनुसार हम अपने कार्यक्रम में थोड़ा मॉडिफिकेशन ले आते रहेंगे बीच बीच में, ठीक है। और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें और शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग ताकि लाभ प्राप्त कर सकें इस प्रोग्राम का। बहुत बहुत धन्यवाद।